Bigg Boss season सत्रह में ईशा मालविया को बिग बॉस ने दी ये बड़ी सज़ा, ankitalokhande को मिला इंसाफ। Confession Room में लगी ईशा की क्लास। तो इस वीडियो के साथ आप भी बने रहिए अंत तक। Bigg Boss season सत्रह में ईशा कैप्टन बनने के बाद एक डिक्टेटर बन गई है। ईशा लगातार अपने ही अंदाज से अपने ही सारी चीज़ें कर रही हैं। पहले ऐश्वर्या के साथ, अब अंकिता से बदला लेना हो, हर तरफ ईशा जो है वो जिस तरीके से गेम खेल रही है, उसके बाद बिग बॉस ने इंसाफ दिया है अंकिता को और लग गई है क्लास ईशा मालविया की Confession Room में। आखिर क्यों बिग बॉस ने बुलाया, क्या है वो बड़ी वजह जिसके चलते Captaincy छीनी जा सकती है ईशा के साथ। तो वैसे इसके पीछे बहुत सारे बड़े राज हैं। ईशा के तो खुद बड़े एक्सप्लोजर हैं, कभी अभिषेक के साथ, कभी समर्थ के साथ, ये सारी चीज़ें पहले तो ड्रामा हुआ, लेकिन अब ईशा कैप्टन बन चुकी है और कैप्टन बनने के बाद ईशा ने क्या किया वो तो सभी ने देखा। हालांकि ऐश्वर्या शर्मा का जो इवेक्शन था उससे लोग नाराज़ नहीं हैं। ऐश्वर्या वैसे भी घर में ज़्यादा कुछ नहीं कर रही थी, लेकिन हाँ, लोगों से लड़ना हो, भिड़ना हो, लोगों की लड़ाई करवानी हो, चुगली करवानी हो, ये काम को छोड़कर ऐश्वर्या के पास कोई और कंटेंट ही नहीं था। ऐश्वर्या के पास सिर्फ कंटेंट के नाम पर अंकिता का नाम था। अंकिता से लड़ो और टेलीविज़न में सबके सामने नजर आओ। ankitalokhande आज सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कंटेस्टेंट है। मुनव्वर फारूकी को भी अगर टक्कर दे रही है कोई तो वो अंकिता ही है और ये बात ईशा को भी पता है। ईशा ने लगातार पहले तो अंकिता का साथ दिया अपने फ़ायदे के लिए, ऐश्वर्या को घर से निकाला और अब ऐश्वर्या को घर से निकालने के बाद ईशा को पता है कि उनका सबसे बड़ा टारगेट, इवन उनका नहीं घर में सबका सबसे बड़ा टारगेट अगर कोई है तो वो अंकिता है, क्योंकि अंकिता बहुत ही स्ट्रॉन्ग गेम खेल रही है। अंकिता को जनता का भी वैसा ही प्यार मिल रहा है, चाहे वो कोई गेस्ट आए या फिर खुद बिग बॉस या फिर सलमान खान, हर कोई अंकिता की तारीफ करते हैं, क्योंकि अंकिता का नेचर जो है, अंकिता का गेम जो है वो रियल है। अब ईशा को बुलाया गया है बिग बॉस की तरफ से Confession Room में। दरअसल ईशा को बुलाने की बड़ी वजह थी, जब से ईशा मालविया कैप्टन बनी है वो अपना ही रौब चला रही हैं हर तरफ, चाहे वो खुद रूल तोड़ रही हो लेकिन दूसरे पर रूल तोड़ने का आरोप लगाती हैं, चाहे वो खुद बिग बॉस की लाइट जलने के बाद भी सो रही हैं लेकिन खुद दूसरों पर वो आरोप लगाती हैं कि रूल तोड़ा गया। अंकिता को पहले तो ये कहा था उन्होंने कि ऐश्वर्या नहीं वो अंकिता का साथ देंगी, लेकिन जब नॉमिनेशन टास्क आया तो उन्होंने चौथे पोजीशन पर रख दिया टाइमिंग के लिस्ट में कि कौन है इस घर में, किस रैंकिंग में रहना चाहता है इस लिस्ट में। अंकिता काफ़ी ज़्यादा शौक हो गई थी जिस तरीके से ईशा ने किया। विक्की के बाद, मुनव्वर के बाद, मनारा के बाद रखा गया है अंकिता को, जिसके बाद अंकिता काफ़ी ज़्यादा ईशा से नाराज़ भी थी। अब बिग बॉस ने Confession Room में बुलाकर पूछ लिया है ईशा से बड़े सवाल कि ईशा आखिर तुम Captaincy में क्या करना चाहती हो, हमारा गेम कुछ भी समझ नहीं आ रहा है। और वाकई में ईशा का गेम जनता को भी समझ नहीं आ रहा है। कभी चिंटू के साथ, कभी चिंटू के साथ लड़ाई करना हो या फिर अंकिता पर आरोप लगाना हो, अंकिता को नॉमिनेट करना हो या फिर अंकिता को टाइमिंग के हिसाब से सबसे लास्ट जगह, सबसे लास्ट पोजीशन देनी हो। इसके बाद बिग बॉस ने कहा कि जिस तरीके से तुम्हारी कैप्टनसी चल रही है, लोग तुम्हारी नहीं सुन रहे हैं, इवन तुम खुद कई बार रूल ब्रेक कर चुकी हो और तुम आरोप लगाती हो अंकिता पर, ऐश्वर्या पर, तो अगर तुम्हें ऐसा ही अगर कैप्टन रखना है तो बिग बॉस आने वाले दिनों में नए कैप्टन का चुनाव भी कर सकते हैं और बहुत ज़्यादा हाईली पॉसिबिलिटी चांस है। खुद बिग बॉस ने Confession Room में ईशा को एक वार्निंग दे दी है कि अगर उनका गेम ऐसा ही चलता रहा, कैप्टनसी अगर उनकी इतनी ढीली रही तो आने वाले दिनों में एक नया कैप्टनसी टास्क होगा जहां पर नए कैप्टन को चुना जाएगा। ईशा के कैप्टनसी से देखो घर में कोई भी खुश नहीं है। अभिषेक ने भी ईशा पर आरोप लगाया, जब नॉमिनेशन टास्क हुआ था वहां पर भी अभिषेक के साथ नाइंसाफ़ी हुई है। तो अंकिता और अभिषेक को इंसाफ दिया है बिग बॉस ने और ईशा की लगा दी है जमकर क्लास। आप बताना कमेंट बॉक्स में, क्या आप भी चाहते हैं कि ईशा से कैप्टनसी छीन ली जाए? क्या ईशा नाइंसाफ़ी कर रही हैं अभिषेक और अंकिता के साथ? बताइएगा ज़रूर अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में और इसी तरीके की वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।